Hello and welcome to pravipedclasses. आज का हमारा वीडियो है SHATKRIYA या षटकर्म के बारे में। इसको मैंने पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है क्योंकि SHATKRIYA को एक ही वीडियो में एक्सप्लेन करना, ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाता, तो इसलिए मैंने इस वीडियो को पार्ट्स में डिवाइड किया है। आज SHATKRIYA का हम पहला पार्ट जो है हमारे वीडियो का, उसके बारे में देखेंगे। इस वीडियो में हम SHATKRIYA क्या होती है, यह कितने प्रकार की होती है और इनके प्रकारों में से एक जो प्रकार है वो है Kapalbhati क्रिया, उसके बारे में हम पूरी तरह से जानेंगे कि ये क्या चीज़ है। तो जो भी मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सकें। और आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और आपको पसंद आता है या नहीं उसके लिए तो आपको इस वीडियो को अंत तक देखना होगा, तो आप अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें और अगर आपको ये पसंद आए तो इसको लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। षटकर्म या SHATKRIYA यह हमारे शरीर की आंतरिक शुद्धिकरण की प्रक्रिया है। षटकर्म शब्द जो है वो संस्कृत भाषा का शब्द है। यह दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, षट और कर्म। षट का अर्थ होता है छह और कर्म का अर्थ है कार्य। षटकर्म हमारे शरीर की भीतरी रूप से स्वच्छता और उसकी साफ सफाई करता है। हठ योग के अनुसार छह क्रियाएं होती हैं जो हैं NETI, Dhauti, Kapalbhati, Nauli, Basti और Trataka. इन क्रियाओं के अभ्यास से हमारे शरीर को डिटॉक्स किया जाता है। डिटॉक्स क्यों करते हैं? जब हमारे शरीर में विषाक्त पदार्थ बहुत अधिक मात्रा में बढ़ जाते हैं तो डिटॉक्स करना बहुत ज़रूरी होता है। डिटॉक्स करना यानी कि विषाक्त जो पदार्थ हैं उनको हमारे शरीर से बाहर निकालना। तो विषाक्त पदार्थ को हमारे शरीर से बाहर निकालने का जो कार्य है वो यह SHATKRIYAएं करती हैं। डिटॉक्स होने के बाद में हमारा शरीर जो है वो स्वस्थ हो जाता है, उसकी फंक्शनिंग, उसके कार्य करने की क्षमता जो है वो बढ़ जाती है। तो एक यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा है they remove waste material from our internal organs. जो हमारे आंतरिक अंग होते हैं जिनकी साफ सफाई हम ऐसे ही नहीं कर सकते हैं जैसे हम अपने बाहरी शरीर की साफ सफाई कर सकते हैं, इनकी आंतरिक साफ सफाई के लिए SHATKRIYAओं के अभ्यास की हमें ज़रूरत होती है। तो अब हम देखते हैं जो इसका पहला जो क्रिया है SHATKRIYAओं में से पहली क्रिया जो है वो है Kapalbhati. तो Kapalbhati क्या है? Kapalbhati को हम जानने से पहले इससे जुड़ी कुछ भ्रांतियां हैं, कुछ मिसकॉन्सेप्शंस हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। बहुत लोगों का मानना है या ज़्यादातर लोग यह समझते हैं कि Kapalbhati जो है वो प्राणायाम है, जबकि ऐसा नहीं है। Kapalbhati एक क्रिया है। हठ योग में इसको क्लियरली एक्सप्लेन किया गया है कि Kapalbhati प्राणायाम नहीं, Kapalbhati एक क्रिया है।
इसमें आप देख सकते हैं तीन प्रकार दिए हुए हैं Kapalbhati के। जो पहला है वातक्रम Kapalbhati, इससे ही भ्रांतियाँ उत्पन्न होती हैं लोगों के मन में, क्योंकि वातक्रम Kapalbhati जो है उसमें श्वास का लेना मतलब इनहेल और एक्सहेल करना होता है, तो वहाँ से लोगों को लगता है कि Kapalbhati एक क्रिया नहीं अपितु एक प्राणायाम है। तो आज के वीडियो में हम ये समझेंगे कि Kapalbhati जो क्रिया है वो किस प्रकार से की जाती है, इसका मतलब क्या होता है, इसके करने से इसको लाभ क्या होता है और इसको किस प्रकार से हम इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो Kapalbhati को स्टिमुलेटिंग ब्रेन सेल्स के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे पहले हम Kapalbhati जो शब्द है इसके बारे में जानते हैं। Kapalbhati संस्कृत का एक शब्द है और यह दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, कपाल और भांति। कपाल का अर्थ होता है हमारा ब्रेन या स्कल और भांति का अर्थ होता है शाइन। तो Kapalbhati का जो शाब्दिक अर्थ है वो कहता है कि ये एक प्रकार की ऐसी एक्सरसाइज है जो हमारे स्कल या हमारे ब्रेन को शाइन कराती है। यहाँ आप देख सकते हैं Kapalbhati के तीन प्रकार दिए हुए हैं। Kapalbhati के तीन प्रकार जो हैं वो हैं वातक्रम Kapalbhati, व्युत्क्रम Kapalbhati और शीतक्रम Kapalbhati. तो हम इन तीनों को अच्छे से जानेंगे और ये समझेंगे कि इसको किस तरह से परफॉर्म करना है, इससे मिलने वाले हमें लाभ क्या-क्या हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं वातक्रम Kapalbhati. वातक्रम Kapalbhati को समझने से पहले हमें समझना होगा कि इड़ा नाड़ी और पिंगला नाड़ी ये क्या है। इड़ा नाड़ी जो होती है वो हमारी जो लेफ्ट नॉस्ट्रिल होती है, यानी कि हमारी बाईं नासिका, वो कहलाती है इड़ा नाड़ी और वो तमोगुण की तमोगुण रिप्रेजेंट करती है और ये सूर्य नाड़ी को रिप्रेजेंट करती है। पिंगला नाड़ी, पिंगला नाड़ी जो होती है वो हमारी राइट नॉस्ट्रिल कहलाती है, यानी कि हमारी जो दाहिनी नासिका है उसको हम पिंगला ना-, नाड़ी बोलते हैं। ये सतोगुण को रिप्रेजेंट करती है और ये चंद्र नाड़ी कहलाती है। आप चाहें तो इड़ा नाड़ी और पिंगला नाड़ी भी बोल सकते हैं या चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी भी बोल सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि Kapalbhati जो है, वातक्रम Kapalbhati, वो क्या है और किस प्रकार से इसको परफॉर्म करना चाहिए। Kapalbhati जो है, वातक्रम Kapalbhati, ये हमारे सबसे पहले तो आप देख सकते हैं, आपको एक कोई भी आप जो क्रिया है ये Kapalbhati में, उसको आप बैठकर पहले जो वातक्रम Kapalbhati है इसको बैठना है। आपके लिए जो भी आपका आरामदायक मुद्रा है, आप चाहें तो पद्मासन भी लगा सकते हैं, सुखासन में भी बैठ सकते हैं। और आपकी रीढ़ की हड्डी जो आपकी स्पाइनल कॉलम है वो बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए, आपकी ध्यान एकाग्र होना चाहिए। फिर उसके बाद में आपके जो कंधे हैं वो रिलैक्स होने चाहिए, उनमें किसी भी तरह का कोई स्ट्रेच नहीं होना चाहिए।
उसके बाद में हम अपनी आँखों को बंद करके एक गहरी लंबी सांस लेते हैं और उसको छोड़ते हैं। उसके बाद में हम वातक्रम KAPALBHATI का जो प्रोसेस है उसको शुरू करते हैं। उसको शुरू करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी इड़ा नाड़ी यानी कि जो आपकी बाईं नासिका है उससे श्वास को अंदर लेंगे। उसको श्वास को अंदर लेने के लिए आपको अपनी जो दाईं नासिका है, जो आपकी पिंगड़ा नाड़ी है, उसको आपको बंद करना है। आप अपने थंब की मदद से, अपने अंगूठे की मदद से आप अपनी पिंगड़ा नाड़ी को बंद करेंगे और जो आपकी इड़ा नाड़ी है यानी कि बाईं नासिका है उससे आप श्वास को अंदर भरेंगे। उसके बाद आपको अपनी बाईं नाड़ी जो बाईं नासिका जो है इड़ा नाड़ी, उसको अपने जो मिडिल फिंगर है उससे बंद करेंगे, या चाहें तो आप इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर की मदद से उसको बंद करेंगे। और उसके बाद में आप अपनी दाहिनी नासिका यानी आपकी पिंगड़ा नाड़ी से उस ली हुई सांस को आपको बाहर निकालना है। फिर सेम प्रोसेस, आपको पिंगड़ा नाड़ी से सांस को अंदर की तरफ लेना है और आपको बाईं नासिका से यानी इड़ा नाड़ी से श्वास को बाहर की तरफ निकालना है। इसी चक्र को हमें पाँच से छः बार रिपीट करना है। एक चीज़ ध्यान रखने वाली बात है कि जब भी आप व्युत्क्रम KAPALBHATI और शीतक्रम KAPALBHATI को करते हैं उससे पहले आपको वातक्रम KAPALBHATI करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपकी जो दोनों नासिकाएं हैं वो क्लियर हो सकें। इसलिए वातक्रम KAPALBHATI को ज़रूर करना चाहिए सबसे पहले। तो आप इसको समझ चुके होंगे कि हमें वातक्रम KAPALBHATI कैसे करना है। सबसे पहले आपको मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ, आपको अपने लेफ़्ट नॉस्ट्रिल से सांस को लेना है, फिर उसको बंद करके राइट नॉस्ट्रिल से छोड़ना है, फिर राइट नॉस्ट्रिल से लेना है और लेफ़्ट नॉस्ट्रिल से आपको सांस को बाहर निकालना है। ये आपका होता है एक चक्र। और ऐसे ही हमें पाँच छः चक्र या आप चाहें तो दस से पंद्रह चक्र भी आसानी से कर सकते हैं इसके। इससे जो होने वाले हमें लाभ हैं या benefits हैं वो हैं कि आपको अगर कफ से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई बीमारी है तो वो आपकी वातक्रम KAPALBHATI के अभ्यास से दूर होती है और यह आपके कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करता है यानी कि आपकी एकाग्रता को बढ़ाता है। दूसरी है व्युत्क्रम KAPALBHATI. व्युत्क्रम KAPALBHATI को साइनस क्लींजिंग क्रिया के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि हम इस क्रिया में और या जो शीत क्रम KAPALBHATI है इसमें भी हम जो पानी का प्रयोग कर रहे हैं, उसको यूज़ कर रहे हैं, वो ल्यूक वार्म वाटर होना चाहिए, यानी कि आप हल्का गुनगुना पानी इसमें लेंगे, ठंडा पानी आपको नहीं लेना है इस क्रिया को करने के लिए, हल्का सा गुनगुना पानी होगा जिससे कि आपको इस क्रिया को परफॉर्म करना है। अब हम देखते हैं कि व्युत्क्रम KAPALBHATI को किस प्रकार से हम करते हैं। तो व्युत्क्रम KAPALBHATI के लिए आपको अपनी अंजलि यानी कि आपकी जो हथेलियां हैं उनको जोड़कर इसमें वो गुनगुना पानी लेना है और जो आपकी दोनों नासिकाएं हैं, दोन-, दोनों नॉस्ट्रिल्स हैं आपके, वहाँ से आपको जल खींचना है और मुख द्वार से आपको बाहर निकालना है।
यानी कि आप नाक के छेद से पानी को अंदर की तरफ लेते हैं और आप अपने मुंह से उस पानी को बाहर निकालते हैं। उसके बाद आप यही प्रोसेस को उल्टा कर देंगे। आप फिर मुख से पानी को लेंगे और नाक से, यानी कि जो हमारे नासिका हैं, दोनों नॉस्ट्रिल्स हैं, उनसे पानी को बाहर की तरफ छोड़ेंगे। यह एक चक्र कहलाता है। एक चीज़ और बता दूं, स्टूडेंट्स के लिए व्युत्क्रम KAPALBHATI याद करना सबसे इजी होता है। क्यों? क्योंकि व्युत का अर्थ होता है उल्टा, और यहाँ भी उल्टी चीज़ हो रही है। हम नाक से हवा को लेते हैं और मुंह से पानी को पीते हैं, लेकिन यहाँ पर हम उल्टा कर रहे हैं काम। यहाँ पर हम नाक से पानी को ले रहे हैं और मुंह से छोड़ रहे हैं, मुंह से हम हवा ले रहे हैं यहाँ पर। तो ये याद करना ईजी हो जाता है। इसी चक्र को आप पाँच से छः बार कर सकते हैं। और सावधानी बरतने की जो चीज़ है वो ये है कि आप व्युत्क्रम KAPALBHATI और शीतक्रम KAPALBHATI हमेशा किसी एक्सपर्ट के गाइडेंस में ही परफॉर्म करें। आप इसको ऐसे ही ट्राई नहीं करें कि आपने वीडियो देखा, कहीं भी किसी चीज़ के बारे में पढ़ा और आपने उसको परफॉर्म कर लिया। आपको ये प्रॉपर जिनको अच्छे से आता होगा उन्हीं की गाइडेंस में, यानी कि एक्सपर्ट की गाइडेंस में ही आपको व्युत्क्रम KAPALBHATI और शीतक्रम KAPALBHATI का अभ्यास करना है। हमें व्युत्क्रम KAPALBHATI से मिलने वाले जो लाभ हैं वो हैं कि यह जो क्रिया है यह हमारे जो गला है, हमारा थ्रोट है, हमारा मुंह और हमारे नॉस्ट्रिल्स, यानी कि हमारी नासिकाएं, हमारा मुख और हमारे गले के लिए बहुत यूज़फुल है। ये पूरी तरह से हमारे थ्रोट को, माउथ को और नॉस्ट्रिल्स को क्लीन करते हैं। ये क्लिनजिंग प्रक्रिया है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये क्लिनजिंग प्रक्रिया होती है पूरी। तो ये हमारे इन तीनों जो ऑर्गन्स हैं इनको क्लीन करने में मदद करती है। नेक्स्ट है और लास्ट है हमारी जो KAPALBHATI की प्रकार, वो है शीतक्रम KAPALBHATI. शीतक्रम KAPALBHATI को म्यूकस क्लिनजिंग क्रिया के नाम से भी जाना जाता है। इसमें भी जो हम पानी का यूज़ करेंगे वो ल्यूकवार्म वाटर होना चाहिए, यानी कि गुनगुना पानी होना चाहिए। इस क्रिया को हम किस प्रकार से करेंगे? इस क्रिया को करने के लिए आपको मुख द्वार से जल को खींचना है, यानी कि आपको पानी पीना है, लेकिन वो पानी आपके मुंह पे ही रहना चाहिए, आपको अंदर नहीं लेना है। उस पानी को मुख द्वार पे ही रखना है, मुख पे ही रखना है और उसको आपको दोनों नासिकाओं से बाहर की तरफ छोड़ना है। बहुत इजी है ये, केवल मुख द्वार से आपको पानी लेना है और दोनों नासिकाओं से आपको उस पानी को बाहर निकाल देना है। यह होता है पूरा एक चक्र शीतक्रम KAPALBHATI का। इसी चक्र को आप पाँच से छः बार कर सकते हैं। और ये मैं वापस से आपको बता दूं, आप इसको एक्सपर्ट की गाइडेंस में ही परफॉर्म करेंगे। इससे मिलने वाले जो लाभ हैं या जो benefits हैं वो है कि आपको अगर श्वास संबंधी किसी भी तरह की कोई समस्या है तो आपको शीतक्रम KAPALBHATI के अभ्यास से वो सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। इस क्रिया को करने से आपके अगर सिर में दर्द रहता है या मस्तिष्क से रिलेटेड आपके किसी भी तरह का कोई बीमारी है आपको, तो वो भी इसकी मदद से दूर होती है और यह आपके ब्लड को यानी कि आपके रक्त को प्यूरिफाई करता है।
उसको साफ करता है। तो ये सारी चीज़ें हो गई KAPALBHATI की। KAPALBHATI क्या है, उसके कितने प्रकार हैं, हमने हर एक प्रकार को समझा कि उस प्रकार में क्या उसका नाम है, उसको किस तरह से परफॉर्म करना है और उस अभ्यास को करने से हमें क्या लाभ मिलते हैं। ये सारी चीज़ें आज के वीडियो में हमने जानी। जो हमारा अगला पार्ट होगा SHATKRIYA का, उसमें हम बात करेंगे Trataka की, और हो सकता है कि हम उसमें एक किसी और क्रिया के बारे में भी बात करेंगे। मैं चाहूँगी कि अब आगे के जो भी वीडियोज़ हैं उनमें मैं दो-दो क्रियाओं को एक्सप्लेन करूँ आपके साथ में, क्योंकि पेपर भी बहुत नज़दीक हैं और आपके फाउंडेशन कोर्स में हंड्रेड परसेंट है कि SHATKRIYA से प्रश्न आने ही हैं। तो मैं SHATKRIYA को पूरा बहुत जल्दी एक्सप्लेन करके ख़त्म करूँगी। और आपको अगर अच्छे नंबर लाने हैं तो आपको ये वीडियोस मेरे जितने भी हैं, मैंने पहले भी इससे चक्र का, ASTANGA YOGA का, Surya Namaskar का, योगा के तीन सीरीज़ mcqs की, वो सब आपके साथ शेयर की हुई हैं। तो आप वो सारी देखें और आपको पे आने वाले जो एग्ज़ाम्स हैं उनमें किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं आएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.